बार पहले जो आज सुबह बैंक्स की बात चल रही थी वो मैं समझना चाहूँगा। 600 पॉइंट नीचे है, HDFC Bank में बड़ा कट है, अभी भी कट है, कहीं से भी रिकवरी आपने नहीं आती देखिए, और यहाँ पर आपको मूवी दिख रही है, जरा इसके बारे में थोड़ा।
आज नहीं, आज नहीं बनती रिकवरी दी।
आज नहीं, आज नहीं बनती ना,
HDFC Bank में आज तो नहीं बनती। गाँव घेरा है, ताज़ा ताज़ा है ना।
करेक्ट,
हाँ, अभी से कैसे भरेगा? आएगी तो अभी कल परसों से आएगी तो आएगी, अभी अभी नहीं आएगी। क्योंकि देखिए क्या है, आप बात को समझिए,
हम्म,
अभी अभी तो खरीदारी हुई थी परसों, इतनी भर भर के सबने ट्रक भर भर के खरीदे हैं, करेक्ट।
करेक्ट,
उससे पहले जब एमएससीआई का वेटेज बढ़ने की खबर थी, उससे पहले बारह पंद्रह हज़ार करोड़ की खरीदारी डिलीवरी बेस ऑलरेडी हो चुकी थी जून के महीने में।
हम्म, हम्म,
तो सब ऑल बायर सेटिस्फाइड। चौदह सौ से सत्रह सौ में सेटिस्फाई नहीं होंगे तो कब होंगे?
करेक्ट,
HDFC Bank तो भर भर के चाहिए जितना मिल रहा है, तो सबके पास है दीप, जितना चाहिए उतना, उतना है, थोड़ा उससे ज़्यादा ही होगा।
यस, हाँ,
और परसों थोड़ा सा घटा था, नहीं परसों तो बढ़ा, कल थोड़ा सा घटा, कल थोड़ा सा घटा था, तो थोड़ा कल घटा, थोड़ा आज।
हम्म, परसों बढ़ा था, कल, कल थोड़ा
तो अभी क्या है एक्चुअली, अभी तो इस वक्त दुखी जिसने पहले लोन कर रखी थी वो है, हाँ, क्योंकि वो थोड़े से फंस गए हैं मेरे ख्याल से, और ज़्यादा खरीदारी है सत्रह सौ पच्चीस के ऊपर हुई है,
वो है, हम्म, हम्म, उनके लिए थोड़ा नुकसान है,
तो I think तो I think immediately नहीं आएगी खरीदारी, क्योंकि लॉन्ग फंसे हुए हैं। आएगी तो भी क्या है, अब जैसे सोलह सौ पचास सत्रह सौ हो गया तो ले जी, देने के लिए तैयार बैठे लोग, हाँ है ना, सप्लायर बैठे हैं हर।
आ गए, सप्लाई बैठा रहेगा, हम्म,
अब तो क्या है, यहाँ से ऊपर के हर लेवल पे फंसा आदमी अपने आप को फंसा हुआ समझेगा।
सही बात है,
तो जब तक क्या होगा, ये कमज़ोर ट्रेड्स खत्म नहीं होंगे, सिस्टम से सफाई नहीं होगी, तब तक ये बढ़ नहीं पाएगा वापस, है ना।
बढ़ नहीं पाएगा, करेक्ट,
चौदह सौ से सत्रह सौ इसलिए हुआ कि चौदह सौ में सबको बेचना था, कोई लेने वाला नहीं, साफ फिर बढ़ा है।
हम्म,
अब सत्रह सौ साढ़े सत्रह सौ में सबको लेना था, बेचने वाले साफ, सब लोग हो गए। तो पहली बात तो बैंक निफ्टी में HDFC Bank में ज़्यादा तेजी में रहना नहीं। अब रहा सवाल HDFC Bank से हटके बैंक निफ्टी में या दूसरे बैंकिंग शेयर में, one at a time.
यस, Okay,
Okay, for example जैसे मैं आईसीआईसीआई बैंक में पॉजिटिव हूँ, एक्सिस बैंक में मैं न्यूट्रल हूँ, एसबीआई बढ़िया है, इनमें कोई दिक्कत नहीं।
हम्म, हम्म, अच्छा,
सरकारी बैंकों में निम्स और डिपॉजिट ग्रोथ की ज़्यादा समस्या नहीं आएगी, प्राइवेट में ज़्यादा आएगी, जिस जिसमें आएगी। फॉर एग्जांपल जिन्होंने सात परसेंट ब्याज दर रखी, कोई आरबीएल या कोई आपका बंधन या कोई आपका आईडीएफसी, ठीक है, इनकी डिपॉजिट ग्रोथ बढ़िया आ जाएगी, तो तिमाही अपडेट आपको अच्छा दिखेगा।
हम्म,
लेकिन क्या निम्स रहेंगे?
हाँ, ये बड़ा सवाल, राइट,
तो आपको दोनों को मिला के देखना है। तिमाही अपडेट में आप डिपॉजिट ग्रोथ देखिए, रिजल्ट आएगा तब निम्स देखिए।
निम्स देखेंगे,
अब अगर आपने डिपॉजिट ग्रोथ मेंटेन कर ली और निम्स मेंटेन नहीं कर पाए तो बोलेंगे या तो HDFC Bank के समझदार था फिर, है ना, कि उसने ब्याज दरें बढ़ाई नहीं, ज़्यादा डिपॉजिट पे पैसे नहीं दिए और मेंटेन रखे निम्स।
हम्म,
सो I think अभी ये क्वार्टर ना बैंकिंग शेयरों के लिए मेक और ब्रेक वाला है।
एग्जैक्टली, गॉट it,
सो हम कोई हड़बड़ी अच्छा दूसरे पैसे कोई अनलिमिटेड तो है नहीं आपके पास, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, लिमिटेड ही है ना भाई। तो अपने जहाँ क्लैरिटी है, जहाँ समझ है और जहाँ ज़्यादा ठीक दिख रहा है कि कोई IT मुझे ठीक दिखता है, कोई मुझे फार्मा ठीक दिखता है, कोई पीएसयू मुझे ठीक दिखता है, मैं वो लूँगा ना।
वो लेंगे, सही बात है,
बैंक में भी तो एंजॉय किया ना लाइफ, दो दो हज़ार हज़ार पॉइंट की तीन रैली खाई है ना, सात हज़ार पॉइंट नीचे से भागा है चुनाव के नतीजे के दिन के लो से एक महीने में सात हज़ार पॉइंट बैंक निफ्टी भागा है। तो सात साढ़े सात हज़ार पॉइंट में से तीन बार तो हज़ार हज़ार पकड़ में आए ना,
हम्म। तब तो मज़ा है।
मज़ा आया ना। तो बस सब शांति से रखो, अभी थोड़े दिन के लिए छोड़ दो, इग्नोर देम।
इग्नोर देम,
मतलब मुझे इसमें कुछ नहीं, खाली ज्ञान लो, देखो, समझो, बस सिंपल सी चीज़ है।
गॉट it,
कोई बहुत बड़ी तेजी नहीं, अच्छा बड़ी मंदी भी नहीं करनी, ऐसा भी नहीं कि मैं सब बेचू कर दूंगा। जहाँ जो बेचने का सिग्नल आएगा बताएंगे। HDFC Bank में आया तो हमने आज सुबह से आपको क्लियरली बोला कि सावधान रहिए, सावधान रहिए। आज देखिए आप नहीं कोई बड़ी उछाल दिखा नहीं पाया बैंक निफ्टी वापस, करेक्ट।
करेक्ट, वही कर रहे हैं।
और यही है बस, ठीक है, शांति।
चलिए, तो यह बैंक्स और HDFC Bank पर भी एक बार देख भी लेते हैं, क्योंकि सुबह हमारी बात भी हुई थी कि कैसे बैंक्स पर अब थोड़ा कॉशियस रहना है, थोड़ा दूर रहना है, और स्पेशली HDFC Bank से।
बैंक निफ्टी पे खरीदने की जल्दी में नहीं हूँ। मेरे पास बैंक निफ्टी में अगर बैंक शेयर में अच्छा पैसा बन रहा है, मैं प्रॉफिट बुक करने की राय दूंगा। बहुत लंबे समय बाद मेरा ये बैंक निफ्टी पर बोल्ड कॉल है। तो आज बैंकिंग सेक्टर पर हम थोड़ा सा आपको अलर्ट दे रहे हैं HDFC Bank के क्वार्टरली अपडेट देखने के बाद। HDFC Bank के जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए दो चीज़ें, उसके बाद HDFC Bank के एक बार प्रॉफिट बुक कर लीजिए, ठीक है।
ओके,
अगर आपका व्यू
हम्म
सिर्फ छः से बारह महीने का है तो जिन्होंने दो तिमाही पहले खरीदा है वो प्रॉफिट बुक करें, जिनके पास है भले दो तिमाही पहले खरीदा हो या पहले खरीदा हो, आपके पास पड़ा है और आपका व्यू सिर्फ छः बारह महीने का ही, ज़्यादा नहीं है, तो आप पार्शियली प्रॉफिट बुक कर लिए। ट्रेडर्स के लिए HDFC Bank के फ्यूचर्स में बिकवाली करने की राय है। सत्रह सौ चालीस के स्टॉप लॉस के साथ आप बेच सकते हैं। टारगेट सोलह सौ नब्बे, सोलह सौ पचहत्तर, सोलह सौ पचपन और सोलह सौ तीस तक के बड़े टारगेट हैं। आठ सौ पॉइंट का नुकसान जो आज हमारा बोल्ड कॉल बैंक निफ्टी पर, HDFC Bank और प्राइवेट बैंक पर था, वो अभी तक सही साबित होता हुआ दिख रहा है।
एब्सोल्युटली।
या
<laughs> बट दूसरी तरफ का मूव एक स्टॉक में आ रहा है अनिल जी, और वो है आपके लिए HDFC Bank. जरा इस पर रखिएगा नज़र, तीसरा टारगेट इस पर आपका हिट हुआ है, सोलह सौ चौथा भी आएगा सोलह सौ तीस का।
चौथा भी आएगा, जो हमारा कॉल था वो एकदम सही निकला। और जो हमने कहा भी कि अगर आपने दो तिमाही पहले हमारे कहने पर खरीदा है तो बेच के निकल भी जाए, सीधी सी बात है।
हम्म।